ओके, अब हम रीडर वाली बुक ओपन करेंगे जो इंग्लिश की रीडर बुक है ये वाली आपको ओपन करनी है। पेज नंबर एट ठीक है? आपको पेज नंबर एट ओपन करना है। देखो इसमें क्या है अपन पहले रीड करें। Look at the pictures and read the words below them हमको पिक्चर देखनी है और वर्ड्स को रीड करना है। अब देखो ये जो क्या है ये हट है। हट के सामने क्या है? एक छोटा सा डोगी है ठीक है? तो अब इसमें क्या लिखा हुआ है? I N in F R O N T front in front आप स्लो स्लो पढ़ना इन फ्रंट क्या लिखा हुआ है? फिर एक साथ पढ़ना इन फ्रंट मीन्स क्या हो रहा है? जो ये हट है, हट के सामने क्या है? डॉग है। तो इन फ्रंट जब भी हम किसी के सामने होते हैं तो क्या बोलते हैं? इन फ्रंट मीन्स इसका मीन्स ये है कि ये फ्रंट में है, हट के इन फ्रंट डॉगी है, ठीक है? उसी तरह से देखो इस पिक्चर में क्या है? इसमें डॉगी कहाँ है? पीछे है। तो हम क्या बोलेंगे? पीछे को क्या बोलते हैं? बिहाइंड। आप रीड करो B E H I N D behind. Behind का मीन्स होता है पीछे। अब ये क्या हट के पास है? क्या है? हट के पास है। तो B E S I D E beside. Beside means पास में, ठीक है? अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है? अंदर है तो अंदर को क्या बोलते हैं? इन बोलते हैं ना? I N in. In means अंदर। अब ये देखो ये बाहर आ गया तो बाहर को क्या बोलेंगे? Out O U T out. इस तरह से आपको पिक्चर्स देख देख के वर्ड्स को रीड करना है और इसका मीन्स भी समझना है कि पहले आप वर्ड्स रीड करना सीखेंगे धीरे धीरे, उसके बाद उसका मतलब क्या होता है वो भी आपको पता होना चाहिए और बाई पिक्चर भी आप उसको एग्जाम्पल देख सकते हैं कि आउट है तो बाहर कैसे होगा। अब देखो between B E T W double E N between. आप पहले इसको रीड करो, क्या लिखा है? बिटवीन। बिटवीन का मीन्स क्या होता है? बीच में। तो देखो दो हट है, दोनों हट के बीच में डॉगी है तो क्या हुआ? बिटवीन। अब देखो ये हट के पास है तो N E A R near, near means पास। अब ये हट से दूर है तो एफ ए आर फार मतलब दूर। फार का मीन्स होता है दूर। तो आपको मीन्स भी पता होना चाहिए और आपको जो ये छोटे छोटे से वर्ड्स है वो रीड करना भी आना चाहिए। तो आप इसको दो से तीन चार बार आप कंटिन्यू रीड करना तो आपको रीड करना आ जाएगा। T H R O U G S through, through means से, मीन्स ये जो है लोग इसमें से जो डॉगी इसके अंदर है तो इससे जैसे जैसे इसमें से बाहर आ रहा है तो उस टाइम पे हम जो कोई सेंटेंस बनाएंगे ना उसका मीन्स निकलता है से, से थ्रो मीन्स से, इस लॉग में से डॉगी बाहर देख रहा है, इस तरह से आप समझ सकते हैं। O N on, on means ऊपर। अब देखो यहाँ पे जो झूला है इसके ऊपर डॉगी बैठा है तो ऑन, ऊपर, ऊपर means on.
अंडर, अंडर मीन्स क्या होता है? नीचे। तो ये झूले के नीचे है डॉगी, है ना, U N D R under. इसी तरह से O V E R over, over means ऊपर। यहाँ पे देखो ऑन का मीन्स भी ऊपर था और ओवर मीन्स भी ऊपर। तो ऑन का मीन्स तो वो बैठा हुआ है उसको टच करते हुए, और ऊपर मतलब ऊपर से, ऊपर से ये डॉगी जो है इसके ऊपर से जंप करके इधर आ रहा है, तो ओवर का यूज करा। वो उसको टच नहीं कर रहा है, उसको जंप करके ऊपर से आ रहा है विदाउट टच किए, तो हमने यहाँ पे उसको ओवर बोला, ठीक है। नेक्स्ट और भी अपने पास वर्ड्स है, सम मोर वर्ड्स, आप इसको भी रीड करें। A T eight B Y by O F off T O to F R O M from T O P top B O double T O M bottom B E F O R E before F T R after. आपको पता है ना बिफोर मीन्स पहले, आफ्टर मीन्स बाद, विथ, विद इन, विदाउट। ये छोटे छोटे से वर्ड्स है जो आपको रीड करने हैं। आपको तीन चार बार रीड करने पड़ेंगे, उसके बाद ही आपको रीड करना आएगा। एक बार में रीड करना आपको नहीं आएगा, आपको स्लो स्लो मम्मा की हेल्प से इसको रीड करना सीखना है, ओके।